हे स्टूडेंट्स, बच्चों कल हम रिवर डिस्कस कर रहे थे, ठीक है। Land forms chapter number four है हमारा, मेजर लैंड फॉर्म्स। एंड बहुत सारे लैंड फॉर्म्स डिस्कस करने के बाद माउंटेन्स, प्लेटोज, प्लेन्स, रिवर्स, तो हम फाइनली जो रिवर पार्ट हम डिस्कस कर रहे थे, तो मैंने आपको कहा था आपको लगेगा कि लैंड फॉर्म नहीं है, बट हम उसको उसी कैटेगरी के अंदर उसके बारे में भी बात कर रहे हैं, ठीक है। इसमें हमने देखा था कि रिवर की जो पूरी एंटायर जर्नी है वो माउंटेन से शुरू होके किसी लेक, किसी सी, किसी ओशन, है ना, उसमें जाके मिल जाता है। तो उस पूरी जर्नी में उसे हम स्टेजेस में डिवाइड करते हैं। किन में डिवाइड करते हैं बच्चों? स्टेजेस में। स्टेजेस में कल हमने उसकी फर्स्ट स्टेज पढ़ी थी। फर्स्ट स्टेज आपको याद हो तो हमने क्या कहा था? फर्स्ट स्टेज थी यूथफुल स्टेज। कैसी स्टेज बच्चों? Youthful stage. यूथफुल स्टेज में मैंने आपको कहा था यूथ का मतलब होता है यंग लोग, जैसे यंग लोग में बहुत सारी एनर्जी होती है, है ना, बहुत स्पीडली वो काम करते हैं। वैसे ही यूथफुल स्टेज में जो रिवर भी होता है वो बहुत रैपिडली माउंटेन स्लोप्स के नीचे चलता है एंड क्या बनाता है, V shaped valleys, waterfalls, rapids and canyons बनाता है। आज सेकेंड स्टेज की बात करें तो बच्चों सेकेंड स्टेज होती है मैच्योर स्टेज। आपकी, अ, अपनी लाइफ से आप कंपेयर करो तो पहले आप यंग होते हो, ठीक है, फिर उसके बाद आफ्टर योर थर्टीज़ फोर्टीज़ आप क्या हो जाते हो, मैच्योर हो जाते हो। तो वो मैच्योर स्टेज है सेकेंड। इसमें क्या होता है, रिवर्स प्लेन्स में एंटर कर जाते हैं, जो हमारे प्लेन्स होते हैं उनमें एंटर कर जाते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, जो रिवर्स हैं वो स्वेल हो जाते हैं एंड ब्रॉड हो जाते हैं। ब्रॉड मीन्स वाइड, उनकी वो विड्थ बढ़ जाती है, ठीक है, उनकी विड्थ बढ़ जाती है, वो ब्रॉड हो जाएंगे, स्वेल हो जाएंगे, ज़्यादा एरिया कवर करेंगे, ठीक है। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि रिवर्स अपनी ट्रिब्यूटरीज से जॉइंट हो जाते हैं। ट्रिब्यूटरीज क्या होता है बच्चों? जैसे आप देखते हो एक ट्री होता है, ट्री की एक, अ, मेन ब्रांच होती है, ठीक है, एक ट्रंक होती है, फिर उससे आगे ब्रांच निकलती है, फिर वो ब्रांचेस आगे डिवाइड होती है। वैसे ही जो रिवर है उसकी भी बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज होती हैं छोटी-छोटी, तो क्योंकि वो सारी जॉइन हो जाती हैं तो वो क्या होता है, रिवर स्वेल हो जाता है, मोटा हो जाता है, मतलब ज़्यादा एरिया कवर करता है। एंड इस वक्त वो क्या करता है, जो अपने साथ माउंटेन्स से हाई स्पीड में मूव करके जो वो मिट्टी, सिल्ट पार्टिकल्स या कुछ भी अपने साथ लेकर आया है, उसको क्या करेगा, रिवर के साइड्स में डिपॉजिट कर देगा एंड अपने रिवर के साइड के लैंड को फर्टाइल बना देगा। फर्टाइल मीन्स उपजाऊ बना देगा, ठीक है। इस स्टेज में क्या एक सिग्निफिकेंट चेंज आता है, वो ये आता है कि स्पीड, जो रिवर की हमारी स्पीड है वो डिक्रीज़ हो जाती है, ठीक है। और इसी, इसी स्टेज पे वो मियांडर या लूप्स, लूप्स हम कहते हैं एक सर्कल में को वो क्रिएट करता है, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट स्टेज पे की हम बात करें तो नेक्स्ट स्टेज है ओल्ड स्टेज। ओल्ड स्टेज क्या होता है, इस स्टेज में रिवर बिल्कुल स्लो हो जाता है और ये जस्ट सी से, सी जो होता है जिसमें इसको फाइनली जाके मिलना है, इसकी ब्रांचेस बहुत सारी छोटी-छोटी स्ट्रीम्स में जाके मिल जाती है, जिसको हम कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटरीज। तो बच्चों डिफरेंस समझिएगा ट्रिब्यूटरीज में, डिस्ट्रीब्यूटरीज में। जो रिवर माउंटेन से आ रहा था वो बहुत सारे छोटे-छोटे पार्ट्स में आ रहा था, वो अब प्लेन्स में आके एक साथ जुड़ जाएगा, तो वो जो बहुत छोटे-छोटे पार्ट्स में आ रहा था माउंटेन से उनको कहते हैं ट्रिब्यूटरीज। अब जब वो वापस सी में जा रहा है, उसकी स्पीड कम हो गई है, तो अब क्या हुआ है, वो थोड़े अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड हो गया है, जिसको क्या कहते हैं, डिस्ट्रीब्यूटरीज। अब क्योंकि ये डिवाइड हो जाता है तो ये एक ट्रायंगुलर आइलैंड बना देता है जब ये सी से मिलने वाला होता है, उसको कहते हैं हम डेल्टा, ठीक है। अ, जो सेडिमेंट्स इसके अंदर होते हैं उसको डिपॉजिट करके ये एक ट्रायंगुलर आइलैंड बनाता है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपसे पूछा भी जाएगा, इसको हम कहते हैं डेल्टा। एग्जाम्पल्स में देखें तो सुंदरबन डेल्टा इंडिया में वो रिवर गंगा से बना है। एक और एग्जाम्पल हम डेल्टा का देखें तो नाइल डेल्टा है, जो रिवर नाइल से अफ्रीका में बना है, ठीक है। नेक्स्ट बच्चों, आज आपके असाइनमेंट के लिए आपको थ्री स्टेजेस के नेम्स लिखने हैं रिवर की, प्लस आपको डिस्ट्रीब्यूटरीज और डेल्टा की डेफिनेशंस लिखनी है, ठीक है। नेक्स्ट हम कल डेजर्ट्स पढ़ेंगे।